Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपको बताने वाले हैं chapter number nine thirteen, class ninth का क्वेश्चन नंबर थ्री। तो पहले समझ लेते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्या निकालना है, कैसे करना है। चलो क्वेश्चन को अंडरस्टैंड कर लेते हैं। हाँ, floor of rectangular hall has a perimeter 215, यानी कोई rectangular hall है और जिसका की पैरामीटर 250 मीटर दिया हुआ है। तो बच्चों ये रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर मतलब ऐसा, चलो मैं एक फिगर से ही बना देता हूं आपको। हम्म, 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 बच गया टूटने से, ये इस टाइप से, ये देख रहे हो, ये रेक्टेंगुलर इस टाइप से है, ठीक है। पैरामीटर क्या होता है बच्चों? पैरामीटर जो होता है, अगर इस फिगर को देखें तो इस लंबाई को, इस चौड़ाई को, फिर इस लंबाई को और फिर इस चौड़ाई को, इसको अगर टोटल कर दिया जाए, जोड़ दिया जाए, तो इसको बच्चों पैरामीटर कहते हैं। यानी ये साइड प्लस ये साइड प्लस ये साइड प्लस ये साइड, इन चारों साइडों का जो टोटल होता है वो पैरामीटर होता है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि इसका जो पैरामीटर है वो 250 मीटर है। हिंदी में बोलते हैं पैरामीटर को बच्चों परिमाप, कि इसका जो परिमाप है वो कितना है, 250 मीटर। तो लिख देते हैं फटाफट, जो दिया है क्वेश्चन वो लिखना बहुत जरूरी है। तो लिख देते हैं, ग्रीन कलर से लिखूंगा पैरामीटर, हिंदी वाले परिमाप लिखेंगे इसकी जगह। कितना दिया है, 250 मीटर। अब पैरामीटर होता है क्या, यहीं से देख के लिख दो। एल दो बार आती है तो टू एल प्लस बी दो बार आ रहा है plus two B, 250 metre. Two को कॉमन ले लो, L plus B is equal to 250 metre. यहां तक क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है आगे, क्वेश्चन कह रहा है कि कॉस्ट, आगे यहां तक दे दिया हमने, कर दिया, wall at the rate of 10 per metre square, यानी एक मीटर स्क्वायर बनाने की जो कॉस्टिंग ली गई है वो टेन रुपीज ली गई। हिंदी में देखिए बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा, दस रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की दर से, यानी एक मीटर की कीमत है दस रुपए। और क्या कह रहा है, और कितना स्पेंड आया है, फिफ्टीन थाउजेंड का जो है टोटल स्पेंड आया। तो देखो अब हमें इस पे चारों दीवारें बनानी तो चारों दीवारों का हमें क्या निकालना पड़ेगा, एरिया निकालना पड़ेगा। अब चारों दीवारों का एरिया का एक शॉर्टकट होता है, एक लॉन्ग तरीका है। चाहो तो लॉन्ग तरीका यूज करो या शॉर्ट तरीका यूज करो, एंड में फार्मूला एक ही बनता है। तो मैं डायरेक्ट फार्मूला यूज कर रहा हूं, ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, लॉन्ग तरीके से भी बता दूंगा। तो हम लिखते हैं चारों, और हिंदी में नहीं, हिंदी वाले तो सुझाव होते हैं, इंग्लिश वालों को समझा दूं क्योंकि इंग्लिश में लिखना area of four walls, four walls, इसका फार्मूला होता है बच्चों H two H bracket में एल प्लस बी। तो ध्यान से देखिए, टू और एल प्लस बी की वैल्यू तो दे रखी है हमें, लेकिन एच की वैल्यू हमें मालूम नहीं है। तो ऐसा करते हैं, एच को हम लिख देते हैं साइड से, तो एच इंटू टू ब्रैकेट में एल प्लस बी। तो हम इसकी वैल्यू को पुट कर सकते हैं, इसकी जगह कितना पुट कर सकते हैं, देखो यहाँ ग्रीन कलर से क्या लिखा हुआ है, 250 लिख सकते हैं। तो पुट कर दिया, तो पुट किया है हमने क्या, two L into B is equal to two hundred fifty, इतना पुट कर दिया। ये पुट आपको दिख नहीं रहा होगा, गर्दन के पीछे चला गया, हम ले आए वापस। तो पुट कर देते हैं, तो हमारा जो एरिया आएगा, ध्यान रखिएगा ये हमने पुट किया है, तो अब हम ग्रीन से लिखें, एच की जगह एच ही रहेगा, एच को हम सेम कलर से लिख देते हैं, एच की जगह एच ही रहेगा, और जो ये संख्या है इसकी जगह हम चाहें तो पुट कर सकते हैं क्या, इसकी जगह हम 250 रख सकते हैं। तो इसे रख दिया, मल्टीप्लाई में होती है ये संख्या 250, यानी ये आ गया बच्चों 250 एच, ये निकल आया हमारा एरिया मीटर स्क्वायर। अब क्वेश्चन कह रहा है कॉस्ट, और कॉस्ट का भी कंडीशन है कितनी, टेन रुपीज पर मीटर स्क्वायर। तो कॉस्ट निकाल लेते हैं, कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग, तो लिख देते हैं कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग किया, क्या किया इन्होंने, देखा जाए जरा, पेंटिंग, पेंटिंग की है, व्हाइट वॉशिंग पेंटिंग एक ही बात होती है, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ पेंटिंग यानी कि हिंदी वाले लिखेंगे पुताई करना, जो भी है, पेंटिंग को क्या पुताई बोलते हैं ना, पेंट करने का, हाँ हिंदी वालों में क्लियर, एक ही चीज लिखते हैं, सफेदी कहते हैं हाँ उसे। तो कॉस्ट ऑफ पेंटिंग, तो कॉस्ट निकालने के लिए सेम तरीका यूज करेंगे जो पिछले क्वेश्चन में हमने किया था, 250 H metre square into cost कितनी है, रुपीज टेन ले रहा है, कितने का, वन मीटर स्क्वायर का। तो मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर कैंसिल हो गया, और ये आ गया आपका 250 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2500 एच, ये कॉस्ट आ गई रुपीज में, ध्यान रखना यार रुपीज लिखना तो जगह नहीं थी, ठीक है। अब लेकिन क्वेश्चन में हमें तो कॉस्ट दे रखी है, कितनी कॉस्ट है देखो बच्चों ध्यान से देखिए, मैं ग्रीन कलर से उसे मार्क कर रहा हूं, ध्यान से देखिए कॉस्ट कितनी दे रखी है, फिफ्टीन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड दे रखी है। तो इस फिफ्टीन थाउजेंड को हम यहां पुट कर देते हैं। तो क्वेश्चन के कॉस्ट कितनी है, कॉस्ट इज गिवन है हमें कितनी, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज स्टार्टिंग में लगा लो, यानी ये वैल्यू कितनी होगी फिफ्टीन थाउजेंड, तो लिख देते हैं सो दैट, इसलिए 2500 H is equal to fifteen thousand. ये संख्या मल्टीप्लाई है और मल्टीप्लाई वाली संख्या हमेशा हम कहाँ ले जाते हैं, डिवाइड में ले जाते हैं। ये तो शॉर्टकट सभी विद्यालय में पढ़ाया जाता है, इसमें हम ज्यादा दिमाग नहीं खर्च करेंगे। ये आ गया आपका। अब दो जीरो से दो जीरो उड़ा दी तो ये बचा क्या, 150 अपॉन 25। अब 25 का टेबल तो आता होगा, 25 वन जा 25, 25 सिक्स जा 150, यानी ये आ गया क्या हाइट कितनी निकल आई? एरो नहीं लगाना है इस बार, एरो हर जगह नहीं लगाते। हाइट इज इक्वल टू निकल आई सिक्स मीटर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको इस फार्मूले में कंफ्यूजन है, कहां पर, यहां वाले फार्मूले से, तो कमेंट बॉक्स में टाइप करना, हम दूसरे तरीके से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करके शेयर कर देंगे। उसके लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वो भी नेक्स्ट वीडियो में।